Audio Jungle.
नमस्कार। NEWS 20 BIHAR KI AWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां उजियारपुर प्रखंड अंतर्गत लखनीपुर महेशपट्टी पंचायत स्थित वार्ड संख्या एक में सोमवार 3 जनवरी 2022 को भारत की जनवादी नौजवान सभा का सदस्यता अभियान dyfi नेता अशोक पुष्पम के नेतृत्व में चलाया गया। इस दौरान उन्होंने कहा कि आज देश में नौजवानों के सामने सबसे बड़ी समस्या रोजगार की है। केंद्र सरकार व राज्य सरकार चुनाव के दौरान तो बेरोजगारों को रोजगार देने का वादा कर देती है, लेकिन चुनाव जीत लेने के बाद अपना वही वादा भूल जाती है। इसलिए सरकार के द्वारा किए गए इस वादा खिलाफी को याद दिलाने के लिए इस छात्रों के लिए बनी संगठन को मजबूत करना होगा, क्योंकि संगठन सबके लिए सस्ती व सुलभ शिक्षा, रोजगार का अधिकार, विकास व स्वरोजगार तथा नए उद्योग धंधों को स्थापित करने की मांग को लेकर हमेशा संघर्ष करती रहती है। क्योंकि आज देश का नौजवान बेरोजगारी की मार झेल रहा है। उपजाए गए फसलों का सही दाम नहीं मिल पाने के कारण देश में किसान आत्महत्या कर रहे हैं। देश व प्रदेश में महिला हिंसा की घटनाएं बेतहाशा बढ़ती जा रही है। इन समस्याओं से निपटने के लिए देश के सभी नौजवानों, छात्रों, किसानों, मजदूरों को हर हाल में एकजुट होना ही पड़ेगा। श्री पुष्पम ने यह भी बताया कि समस्तीपुर डीआरएम कार्यालय से लेकर सातनपुर तक जाने वाली मार्ग वर्षों से स्थानीय विधायक व सांसद के उपेक्षा का दंश झेल रही है। इसलिए इस मार्ग को बनाने की मांग को लेकर आगामी 10 जनवरी को समस्तीपुर उजियारपुर पथ को बाबूलाल चौक पर जाम करके धरना प्रदर्शन भी किया जाएगा। मौके पर अरुण कुमार रजक, रमेश कुमार, पवन कुमार, देवेंद्र कुमार सैनी, संजीव कुमार शाह सहित अन्य लोग उपस्थित थे। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए NEWS 20 BIHAR KI AWAZ के साथ। नमस्कार।
की कोई भी बातें हो तो उसके लिए सबसे पहला हम लोगों का काम बनता है जो सदस्य बनाते हैं, दो रुपया लेकर और सभी बातें बताकर आपकी इच्छा से, सहमति से। ये नहीं है जिसमें जबरदस्ती, ये संगठन स्वतंत्र संगठन है, किसी क्या बोले सबसे बड़ा संगठन है नौजवानों का। पंद्रह से चालीस साल के नौजवान हम लोग इसमें जुड़ते हैं और युवक युवती दोनों जुड़ सकते हैं, लड़का लड़की कोई भी हो, पंद्रह से चालीस जुड़ सकते हैं। अभी तत्काल हम लोगों का जो आज सदस्यता कर रहे हैं, इसका मुख्य उद्देश्य है जो समस्तीपुर डीआरएमएस चौक से उजियारपुर प्रखंड को जोड़ने वाली मुख्य सड़क है, बहुत स्थिति खराब है। ये दो हज़ार सात आठ में बना, उसके बाद जो स्थिति है अभी बद से बदतर, मतलब चलने लायक नहीं है। उस सवाल को लेकर अगले आगामी दस जनवरी को बाबूलाल चौक पर सड़क जाम करेंगे नौजवान सभा। और ये हम नौजवान की दायित्व भी बनता है, सामाजिक कोई भी सवाल है उस पर लड़ें। ये सबसे बड़ी मुद्दा होती है जो लोग अपने अपने काम में व्यस्त हैं और तमाम जो सवाल है, समस्या है, इसको कौन उठाएगा। तो जब तक हम लोग आगे बढ़ेंगे नहीं तब तक कोई इसमें भागीदारी नहीं होगी। तो हम आप तमाम लोगों से यही कहना चाह रहे हैं जो हमारे इस काम में मदद करें और हमारी आंदोलन को सफल बनावे। इसके आगे लगातार लड़ाई जारी रहेगा। आपका तमाम जो भी सवाल होगा उस सवाल पर हम लड़ेंगे। और आज जो आए हैं हम आपको तमाम लोगों को दो रुपया लेकर सदस्य बनाने आए हैं। ये DYFI भारत की जनवादी नौजवान सभा, हम अशोक कुमार पुष्पम उजियारपुर अंचल कमेटी के अध्यक्ष।